अस्सलाम वालेकुम students, welcome to zoology with Amina. तो आज हमने स्टडी करना है shell coiling and locomotion in gastropods. तो सबसे पहले हम shell coiling को स्टडी करते हैं कि एंसेस्टर्स के अंदर शेल जो था वो किस तरह कॉइल था और जो मॉडर्न डे gastropods हैं उनके अंदर shell coiling किस तरह की है। तो अगर हम ancestral gastropods की बात करें तो वहाँ पे जो shell coiling थी वो प्लानो स्पाइरल थी, मतलब शेल के जो वर्ल्स थे वो एक ही प्लान में प्रेजेंट है, यानी हर वर्ल यानी दोनों साइड्स पे जो वॉल्यूम था वो सेम था, ठीक है। तो जो मॉडर्न डे gastropods हैं इसके अंदर जो coiling हो रही है वो हो रही है कोनी स्पाइरल। तो कोनी स्पाइरल में क्या हो रहा है कि वर्ल्स जो हैं वो कुछ इस तरह से अरेंज हो रहे हैं कि एक साइड पे जो है वो कैविटी का वॉल्यूम नीचे से इंक्रीज़ हो रहा है, दूसरी साइड से कम हो रहा है। तो जब इस तरह की अरेंजमेंट होगी तो एंसेस्टर्स के अंदर क्या था, कुछ ऑर्गन्स पेयर्ड की फॉर्म में थे, पेयर्ड स्ट्रक्चर थे, लेकिन मॉडर्न डे gastropods में शेल की coiling की वजह से एक साइड के जो ऑर्गन हैं वो लॉस हो चुके हैं और सिर्फ और सिर्फ एक साइड पे ही ऑर्गन्स प्रेजेंट है। जैसे फॉर एग्जांपल गोनेड्स, तो गोनेड्स मॉडर्न डे गैस्ट्रोपोड के अंदर पेयर्स के फॉर्म नहीं बल्कि सिंगल स्ट्रक्चर्स की फॉर्म में है। इसी तरह नेफ्रीडिया भी सिंगल स्ट्रक्चर्स की फॉर्म में है शेल की coiling की वजह से। तो इस तरह ऑर्गेनिज्म ने शेल की coiling के लिहाज से अपने बोर्ड अपने वेट को रीडिस्ट्रीब्यूट कर लिया। इसके बाद हम देखते हैं इसकी Locomotion. तो Locomotion के टू वेज हमें देखने को मिलते हैं। अगर हम स्मॉलर gastropods की बात करें तो स्मॉलर गैस्ट्रोपोड में देखें इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस तरह का होता है। तो ये होता है इसका मस्कुलर फुट। तो मस, मस्कुलर फुट के ऊपर क्या होगा, सीलिया प्रेजेंट होंगे। सीलिया के अलावा इस फुट के ऊपर जो है वो कुछ ग्लैंड सेल्स प्रेजेंट है। इन ग्लैंड सेल्स ने क्या करना है, इन्होंने म्यूकस को सक्रीट करना है। तो सबसे पहले ये सबस्ट्रेट के सरफेस के ऊपर म्यूकस को सक्रीट करेंगे। म्यूकस सक्रीट करने के बाद ये सीलिया जो होंगे ये सिंपली इस सबस्ट्रेट के ऊपर क्रॉल कर सकेंगे। तो स्मॉलर गैस्ट्रोपोड में जो मूवमेंट होती है वो सीलिया की मदद से होती है। अगर लार्जर gastropods में देखें तो लार्जर gastropods फुट की मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन की वजह से मूव करेंगे। अब देखें लार्जर गैस्ट्रोपोड जो है वो सिंपली सीलिया की मदद से मूव नहीं कर सकते अपनी बड़ी बॉडी की वजह से। तो इस वजह से जो फुट के अंदर जो मसल्स प्रेजेंट है उनकी वजह से इनकी मूवमेंट होगी। इसके बाद फुट जो है वो कुछ स्ट्रक्चर्स के अंदर मॉडिफाइड भी हो चुका हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल सी बटरफ्लाई में देखें तो यहाँ पे इसका जो फुट है वो फिन्स की फॉर्म में मॉडिफाइड हो चुका है ताकि ये जो बटरफ्लाई है ये स्विम कर सके। इसके बाद अगर एबेलॉन्स या लिम्पेट्स में बात करें तो वहाँ पे जो फुट है वो क्लिंगिंग यानी अटैचमेंट के लिए मॉडिफाइड हो सकता है। तो स्टूडेंट ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपका इसमें से कोई क्वेश्चन है या कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट में मुझे पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।